पूरे देश में धूमधाम के साथ मनाया गया लेकिन वैशाली के महुआ में 15 अगस्त को जो कुछ हुआ वह ना सिर्फ रास्ट गान और तिरंगे को शर्मशार करने वाला था बलकि नेताओं की घटिया सोच और मानसिक्ता को दर्शाने वाला था महुआ के अक्षैवट कॉलेज परिसर में 15 अगस्त को कॉलेज प्रवंधन और जदियू के पुर्व विधायक रविंद्र राय के बीच का विवाद स्वतंतरता दिवस को शर्मशार कर गया और जदो तोलन के लिए पुर्व विधायक प्रिंसिपल से भिड़ गए किसी तरह जवरन प्रिंसिपल पियल यादम ने जदो तोलन तो कर दिया लेकिन लगातार पुर्व विधायक हाथा पाई और धक्का मुक्की करते रहे इस बीच जदा भी नीचे आ गया और रास्ट्रगान भी पूरा नहीं हो सका लेकिन किसी को इस बात की चिंता नहीं हुई और जदो तोलन के समय हुए हाथा पाई के बाद प्रिंसिपल के चेंबर में भी पुर्व विधायक ने जम कर गाली गलोच किया इस पूरे घटना क्रम का किसी ने वीडियो बना लिया जो अब शोसल मीडिया पर वायरल हो रहा है बता दें कि अक्सर विवादों में रहने वाले पुर्व विधायक रविंद्र राय 2010 में जदियों से विधायक बने थे जिसके बाद उन्हें जदियों से निस्कासित कर दिया था जिसके बाद वो हम पार्टी में शामिल हुए हलांकी फिलहाल पुर्व विधायक किसी भी पार्टी में नहीं है लेकिन विधायक के हरकत की हर तरफ नींदा की जा रही है हलां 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 हला पुर्व प्री इताल कर दो के बादान cud झाल झाल झाल